Hello learners, welcome to my YouTube channel To The Point Learning. आज मैं आपके साथ Class 12 Business Studies में नेक्स्ट चैप्टर जो कि चैप्टर 10 है उसके Financial Market चैप्टर का समरी डिस्कस करने जा रही हूँ। यानी कि ये वन शॉर्ट रिवीजन है आपके लिए, जिसमें आपके साथ मैं इस वीडियो में पूरा चैप्टर डिस्कस करूंगी बट शॉर्ट में। लेकिन ये इस तरीके का शॉर्ट नहीं होगा कि आपको चीजें समझ में नहीं आए या एग्जाम में जो आनी है वो कहीं इधर उधर हो जाए, नहीं, वो पूरा फोकस आपका रहेगा। तो उस केस में अगर चैप्टर आपने पहले से पढ़ा है तो बहुत अच्छी बात है, एक रिवीजन हो जाएगा आपका। और अगर आपने अभी चैप्टर नहीं पढ़ा है तो उस केस में भी आपको इस इस रिवीजन के एक समरी रिवीजन से आपको ये आइडिया हो जाएगा कि क्या क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं और उनके बेसिक मीनिंग क्या हैं। तो इसलिए Financial Market चैप्टर का रिवीजन स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैंने कंज्यूमर प्रोटेक्शन और Marketing Management के वीडियोस भी बनाए हैं, तो अगर आपने वो नहीं देखा है तो उसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उसे जरूर देख लीजिए। सो स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट किए Financial Market से। सबसे पहले हम आते हैं कि Financial Market क्या है। तो Financial Market एक ऐसी प्लेस है जहां पे आपके जो बोरोअर हैं और जो सरप्लस हैं, जो जिनके पास चीजें सरप्लस में हैं, चीजों से यहाँ मेरा मतलब है फंड्स, वो दोनों को आपस में कांटेक्ट में लाने का काम जो मार्केट करती है उसे हम कहते हैं Financial Market. ठीक है, यानी जिनके पास पैसा सरप्लस में है, यानी हम कह सकते हैं इन्वेस्टर्स, और बोरोअर्स यानी कंपनीज जिन्हें पैसा चाहिए बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए, तो इन दोनों को आपस में कांटेक्ट में लाने का काम करती है Financial Market, जिसमें जो सरप्लस जिनके पास पैसा है वो बैंक में पैसा जमा करती है या फिर शेयर मार्केट में पैसा लगाती है, और इसके बाद वो पैसा बोरोअर यानी कंपनीज के पास जाता है और कंपनी उन्हें प्रोडक्टिव जगह यूटिलाइज करती है, इन्वेस्ट करती है। सो ये प्रोसीजर आपका कहलाता है Financial Market. अब आते हैं Financial Market जो है वो दो टाइप्स के होते हैं, एक होता है मनी मार्केट और एक होता है Capital Market. तो वन बाय वन इनके मीनिंग को भी देख लेते हैं। सबसे पहले हम आते हैं मनी मार्केट क्या होता है। Money market is a market of short term funds which deal in monetary assets whose period of maturity is up to 1 year. यानी मनी मार्केट वो मार्केट होती है जहां पे शॉर्ट टर्म फंड्स में डील किया जाता है। अब शॉर्ट टर्म फंड्स में डील करने का मतलब यह है कि आपको पैसा तो चाहिए एज अ कंपनी, बट आपको शॉर्ट टर्म के लिए पैसा चाहिए, आपको उसे करंट ऑपरेटिंग चीजों में लगाना है या रेगुलर एक्सपेंसेस में वो पैसा आपको लगाना है, तो और या मैं कहूँ कि ऑपरेटिंग कॉस्ट में उस पैसे को खर्च करना है, तो उस पैसे की व्यवस्था आप जहां से करते हैं वो कहलाता है मनी मार्केट। तो इसीलिए ये शॉर्ट टर्म फंड होता है, क्योंकि आप इसमें पैसा जो लेते हैं सरप्लस या इन्वेस्टर से, वो केवल आप उसको एक साल के लिए ही लेते हैं, उससे ज्यादा पीरियड के लिए नहीं लेते। और generally which deal in monetary assets, आप इसमें जनरली क्या करते हैं कि जो पैसा आप लेते हैं एक साल के अंदर अंदर ही उसको वापस।
जो जिसने दिया है, इन्वेस्टर ने दिया है, उसको पैसा वापस कर भी देते हैं। इसीलिए मनी मार्केट आपकी शॉर्ट टर्म फंड कहलाती है कि कम समय के लिए आपको पैसा चाहिए और उसको within one within one year आप उसे वापस पे ऑफ भी कर देते हैं। तो दैट इज मनी मार्केट। इसके अलावा मनी मार्केट के कुछ एग्जाम्पल्स वगैरह होते हैं, जैसे ट्रेजरी बिल होता है, कमर्शियल पेपर होता है, तो वो सारे इंस्ट्रूमेंट आपके कोर्स में नहीं है, but for the safe side जब आप इसका मीनिंग समझाएं तो एग्जाम्पल आप उनका नाम तो लिख ही सकते हैं, एक अच्छा इंप्रेशन आपका पड़ेगा एग्जामिनर पे। सो ये हो गया आपका मीनिंग मनी मार्केट का। अब आते हैं कि Capital Market क्या है। Capital market is a market for medium and long term funds, यानी अगर आपको पैसा लंबे समय के लिए चाहिए है या मीडियम टर्म के लिए चाहिए, लंबे से लंबे और मीडियम टर्म हो गए आपके, से फॉर एग्जांपल आपको two year, five year, ten year, twenty years के लिए पैसा चाहिए है और उसे कहीं इन्वेस्ट करना है बड़े से प्रोजेक्ट में जहां से रिटर्न आपको कई साल बाद मिलेगा, तो उस काम के लिए आपको जो पैसा चाहिए वो आपको मिलता है Capital Market से। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस यहाँ पे इन्वॉल्व होते हैं जो कि आपको लोन के बेस पर ये पैसा लंबे समय के लिए देते हैं। बैंक्स प्रोवाइड करते हैं पैसा, कॉर्पोरेट एंटिटीज प्रोवाइड करती हैं, यानी बिजनेसमैन आपस में इन्वेस्टमेंट करते हैं, फॉरेन इन्वेस्टर्स पैसा लगाते हैं, कई बार आप पब्लिक से भी पैसा लेते हो in form of debentures and all. तो ये चीजें क्या हो जाती हैं आपकी Capital Market, और ये उनके नाम एग्जाम्पल्स हो जाते हैं। ठीक, तो मेन आपको क्या याद रखना है कि वन ईयर से ज्यादा के लिए अगर आपको पैसा रेस करना है, लॉन्ग टर्म फंड रेस करना है, आपको पैसा चाहिए, तो वो उस केस में क्या कहलाता है, Capital Market. अगर बात की जाए तो Capital Market का जो पैसा होता है ये आप जनरली फिक्स्ड एसेट्स को खरीदने में लगाते हैं। फिक्स्ड एसेट हो जाते हैं आपके मशीनरी, लैंड, बिल्डिंग या इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट्स, इन सब में आपको अगर पैसा लगाना है तो आप Capital Market से पैसा उठाते हैं यानी रेस करते हैं। और मनी मार्केट हो जाता है शॉर्ट टर्म के लिए आप पैसा रेस कर रहे हो, जो कि आपका हो जाता है कि आपको अपने ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस को पूरा करना है, प्रोडक्शन फ्लुएंटली चले उसके लिए पैसा चाहिए है, या किसी इमरजेंसी के लिए आपको पैसा चाहिए है, तो आप शॉर्ट टर्म के लिए पैसा रेस करते हो, दैट इज मनी मार्केट. अब आते हैं हम कि capital market is also further divided into two parts. Capital market भी दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, जो कि प्राइमरी मार्केट और सेकेंडरी मार्केट या फिर स्टॉक मार्केट। तो इसको भी हम देखते हैं। टाइप्स ऑफ Capital Market में आता है आपका प्राइमरी मार्केट। प्राइमरी मार्केट मतलब हो जाता है it is the market for selling new security. आप पहली बार शेयर्स आप पहली बार शेयर्स में डील कर रहे हैं या पहली बार सिक्योरिटीज को बेच रहे हैं, तो उस केस में आप कौन सी मार्केट जाते हैं या कौन सी मार्केट उसको हम कहते हैं जहां आप ये डील करते हो, तो वो कहलाती है आपकी प्राइमरी मार्केट की पहली बार कंपनी अपना शेयर इशू कर रही है पब्लिक के सामने उसे खरीदने के लिए। It contribute directly for capital formation as funds are transferred from surplus unit to deficit unit. ये आपका कैपिटल फॉर्मेशन का सबसे पहला जरिया होता है जब आपकी कंपनी को कैपिटल की जरूरत है और वो जिनके पास पैसा सरप्लस में है वो उनसे आप पैसा ले रहे हो और आप अपनी डेफिसिट यूनिट में फुलफिल कर रहे हो उस पैसे को, तो प्राइमरी मार्केट आपका ये कहलाता है। प्राइमरी मार्केट में भी आपके कई सारे मेथड्स होते हैं प्राइमरी मार्केट के, जैसे कि आप प्रॉस्पेक्टस इशू करके पैसा रेस करते हो, ठीक है, इशू इशू थ्रू प्रॉस्पेक्टस उसको हम कहते हैं, ठीक। तो prospectus issue through issue through prospectus हो जाता है आपका, ठीक है। इसके अलावा आपका होता है कि ई आईपीओ करते हैं। ई आईपीओ का मतलब है कि वही प्रॉस्पेक्टस इशू करते हैं बट इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में इशू करते हैं। इसके अलावा आप ब्रोकर के थ्रू अपने शेयर्स को बेचते हैं कि ब्रोकर जो होता है वो आपके शेयर्स को लेकर पब्लिक को बेचता है। देन आते हैं प्राइवेट प्लेसमेंट कहलाता है। प्राइवेट प्लेसमेंट मतलब कुछ चुनिंदा लोगों को ही आपके शेयर्स बेचे जाते हैं, तो वो प्राइवेट प्लेसमेंट कहलाता है। तो ये अलग अलग प्राइमरी मार्केट के आपके मेथड हैं जिनके थ्रू आप शेयर्स अपने बेचते हो फर्स्ट टाइम। जनरली इसकी कोई एक फिक्स प्लेस नहीं होती प्राइमरी मार्केट की, क्योंकि ये जो होता है ये आप शेयर्स जो हैं या अपनी सिक्योरिटीज जो हैं ये आप स्टॉक मार्केट में बेचने नहीं जाते हैं। जनरली आप ब्रोकर की मदद से ही इसको बेचते हो, तो इसलिए ये कोई आपका ऐसा नहीं है कि आप किसी मार्केट में जाते हैं और तब जाके वहां अपने शेयर बेचें, नहीं, आप अपने ऑफिस में बैठकर भी ये शेयर बेच सकते हैं। तो ये प्राइमरी मार्केट की कोई फिक्स जियोग्राफिकल प्लेस वगैरह नहीं होती है। देन आते हैं सेकेंडरी मार्केट या स्टॉक मार्केट क्या होता है। It is the market for existing और सेकेंड हैंड सिक्योरिटी। यहाँ पे उन सिक्योरिटीज में डीलिंग होती है जो ऑलरेडी एक बार बेची जा चुकी है, यानी जिनको आप प्राइमरी मार्केट में एक बार बेच चुके हैं अब वो दोबारा सर्कुलेट हो रही हैं, तो वो कहलाता है आपका सेकेंडरी मार्केट या stock market. It contribute indirectly for capital formation as funds are exchanging between surplus unit. यहाँ पे इनडायरेक्टली कैपिटल आपका रेज होता है, यानी कि शेयर जो है वो पहली बार बेचा गया, सपोज एबीसी कंपनी ने शेयर बेचा राम को, ठीक है, और राम ने अपना पैसा इन्वेस्ट किया एबीसी कंपनी ने कंपनी में। अब राम के पास जो शेयर्स हैं वो उसने स्टॉक मार्केट में बेचे, ठीक है, स्टॉक मार्केट में उनको बेचा और स्टॉक मार्केट में बेचने पे वो वो गए मिस्टर श्याम के पास, यानी स्टॉक मार्केट के थ्रू वो शेयर चले गए मिस्टर श्याम के पास। तो अब ये चीज क्या हो गई आपकी कि इनडायरेक्टली पैसा पहुंचा। वो शेयर थे किसके? शेयर तो एबीसी कंपनी के थे, लेकिन अब राम उसके ओनर नहीं है, राम ने ऑलरेडी स्टॉक मार्केट में उसको बेच दिया था, तो अब मिस्टर श्याम उसके मेन ओनर हो गए। तो ये जो डीलिंग हम कहेंगे, ये हम कहेंगे कि ये किसके थ्रू हो रही है? स्टॉक मार्केट के थ्रू हो रही है, यानी शेयर्स जो हैं वो बेचे खरीदे किसके थ्रू जा रहे हैं? स्टॉक मार्केट, और इसकी एक फिक्स प्लेस होती है जिसे हम कहते हैं स्टॉक एक्सचेंज।
ठीक, तो ये चीज आपकी सेकेंडरी मार्केट कहलाती है। यहाँ हमेशा सेकेंड हैंड सिक्योरिटीज में ही डील होता है। पहली बार जो सिक्योरिटी बेची जाती है वो डायरेक्टली ब्रोकर को बेची जाती है, वो आपका स्टॉक मार्केट में नहीं आती। तो ये चीज आपकी सेकेंडरी मार्केट। अब आते हैं इसी सेकेंडरी मार्केट को थोड़ा और डिटेल में पढ़ने पर, जो कि है फंक्शंस ऑफ सेकेंडरी मार्केट या स्टॉक मार्केट। फंक्शंस यानी क्या-क्या काम करता है स्टॉक मार्केट। जब आप स्टॉक मार्केट पढ़ते हैं तो मेन ध्यान रखिएगा कि जो अलग-अलग स्टॉक एक्सचेंज होते हैं, जैसे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज हो गया आपका और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज हो गया, तो एनएसई हो गया, तो ये सारी जो स्टॉक एक्सचेंज हैं इनको दिमाग में रख के आप इसका आंसर करिएगा। तो फंक्शंस पे आते हैं। पहला फंक्शन है providing liquidity and marketability to existing security. आ, आपके आ, जो शेयर्स हैं उनको लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट करने का काम जहां होता है वो कहाँ होता है, वो सेकेंडरी मार्केट में होता है। इसीलिए शेयर्स वगैरह को अगर हमें लिक्विड फॉर्म में करना है तो कैसे करेंगे, शेयर्स हम स्टॉक मार्केट में बेचेंगे, उसके बदले हमको क्या मिलेगा, पैसा मिलेगा। तो वो चीज क्या हो गई कि लिक्विड फॉर्म में आपकी सिक्योरिटीज ट्रांसफर होती हैं। देन आते हैं प्राइसिंग ऑफ सिक्योरिटीज। आपकी सिक्योरिटीज की प्राइसेस भी यहीं पर सेट होती हैं। अगर आपने ध्यान दिया हो तो शेयर मार्केट में ही आपके जो शेयर्स हैं उनके प्राइस में कभी राइज दिखता है तो कभी फॉल दिखता है। ये चीज क्या हो गई कि आप तो एक प्राइस सेट करके अपने शेयर को स्टॉक मार्केट में लाते हैं, लेकिन आपकी गुडविल के अकॉर्डिंग, आपकी डिमांड के अकॉर्डिंग, आप जो जितने इन्वेस्टर्स हैं वो आपकी कंपनी को कितना प्रेफर कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग उसकी प्राइस हाई या लो होती है। तो आ, कहा जा सकता है कि स्टॉक मार्केट एक ऐसी जगह है जहां पे आपके सिक्योरिटीज की प्राइस भी सेट होती है, एक्चुअल डीलिंग उसी प्राइस पर होती है। देन सेफ्टी ऑफ ट्रांजैक्शन, क्योंकि ये एक गवर्नमेंट के गवर्नमेंट ऑथराइज्ड ऑर्गेनाइजेशन है, तो यहाँ पे जो वर्क होता है वो सेफ्टी ऑफ ट्रांजैक्शन का होता है, यानी कोई गबन नहीं हो सकता, कोई चीटिंग नहीं हो सकती, अनफेयर प्रैक्टिसेस नहीं हो सकती, because it is under the control of government. जिसमें आपका मेन आता है कि इसको मेन कंट्रोल करने का अधिकार किसके पास होता है, तो सेबी ऑर्गेनाइजेशन है, वॉलेंट्री ऑर्गेनाइजेशन है आपकी, जिसमें security exchange board of India. तो इनका काम ही होता है कि देश भर के सारे स्टॉक एक्सचेंज जो हैं यानी स्टॉक मार्केट जो है उनके ट्रांजैक्शंस पर नजर रखना और किसी भी अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस को रोकना। तो सेफ्टी ऑफ ट्रांजैक्शन रहता है आपको इस मार्केट में डील करने पर। इतनी सेफ्टी आपको यहाँ प्राइमरी मार्केट में नहीं लगती, बिकॉज यहाँ पे जिसका इन्वॉल्वमेंट सबसे ज्यादा होता है वो ब्रोकर होता है। तो यहाँ स्टॉक मार्केट नहीं होता, इसलिए उतना सेफ्टी हम नहीं कह सकते, बट हाँ स्टॉक मार्केट में सेफ्टी होती है। Then contribute to economic growth. Stock exchange में डील करने पर हम ये मानते हैं कि वो एक तरीके के इकोनॉमिक बैरोमीटर की तरह काम करता है, यानी इकोनॉमी की पोजीशन कैसी है, इकोनॉमी में हालात कैसे हैं, मनी जो है उसकी वैल्यू बढ़ रही है, घट रही है, काफी कुछ आपका रिफ्लेक्ट होता है हमारे स्टॉक एक्सचेंज में शेयर्स के प्राइस से।
जैसे जीडीपी राइज होना, जीडीपी फॉल होना, मंदी का दौर, ये सारी चीजें काफी कुछ बेस करती हैं आपके स्टॉक मार्केट में क्या प्राइसेस चल रहे हैं शेयर के। जैसे प्राइसेस बहुत फॉल हो रहे हैं तो ये माना जाता है कि बड़ी बड़ी कंपनियां जो हैं वो अपनी कहीं ना कहीं गुडविल को खो रही हैं, इसीलिए शेयर्स प्राइस डाउन हो रहे हैं और इकोनॉमिक ग्रोथ पर असर पड़ेगा नेगेटिवली। और वहीं अगर उनके प्राइसेस राइज हो रहे हैं तो माना जाता है बिजनेसमैन फ्लरिश कर रहा है, तो उस केस में ये सिंबलाइज होता है कि इकोनॉमिक ग्रोथ काफी अच्छी जा रही है। तो बिल्कुल ये जितने भी स्टॉक मार्केट होते हैं ये इकोनॉमिक ग्रोथ में कंट्रीब्यूट करते हैं। नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट है spreading of equity cult. Equity cult का मतलब हो जाता है अवेयरनेस। एक अवेयरनेस आपको मिलती है, यानी स्टॉक मार्केट का एक मेन काम होता है कि ज्यादा से ज्यादा इन्वेस्टर्स को जानकारी दे about the trading procedure, about the shares, about the securities, इन सब के बारे में एक सही सही तरीके की जानकारी सर्कुलेट करने का काम स्टॉक मार्केट का होता है कि किसी भी तरीके से कोई चीटिंग ना होने पाए आपके इन्वेस्टर्स, स्पेशली इन्वेस्टर्स के साथ, कि ब्रोकर वगैरह कोई चीटिंग ना करे, उसके रिगार्डिंग रूल्स रेगुलेशन वगैरह बनाती है सेबी, जिसको फॉलो करवाने का काम स्टॉक मार्केट करती है। तो इक्विटी कल्ट स्प्रेड होता है, यानी अवेयरनेस स्प्रेड होती है। Then providing scope for speculation, बिल्कुल स्टॉक मार्केट में ही आपका जनरली देखा जाए तो स्पेक्यूलेशन प्लेस लेता है। स्पेक्यूलेशन का मतलब हो जाता है प्राइजेस का फॉल होना और राइज होना, इसको हम स्पेक्यूलेशन कहते हैं। तो अगर आप ध्यान दें तो आपने कभी न्यूज वगैरह में देखा हो तो बिल्कुल आ, हर घंटे आपका जो शेयर प्राइस है वो कहीं ना कहीं वेरिएट होता रहता है, ठीक है, चेंजेस उसमें आते हैं। तो इसको काफी अच्छा माना जाता है क्योंकि उसी के हिसाब से जितना जितनी ऊंची प्राइस किसी शेयर की सेट हो जाती है फिर उस कंपनी को उतना ही ज्यादा अमाउंट एक प्रोडक्टिव जगह लगाने को मिलता है। तो ये एक एक प्लेस मिल जाती है स्टॉक मार्केट के होने की वजह से कि हाँ स्पेक्यूलेशन हो, जितना ज्यादा बिड लगे एक तरीके से आपके प्राइसेस की या जितना ज्यादा उछाल आए प्राइसेस में उतना ही प्रॉफिटेबिलिटी होती है कंट्री को भी और उस बिजनेसमैन को भी पैसा रेस करने में या उसको सही जगह प्रोडक्टिव वे में इन्वेस्ट करने में। So providing scope for speculation. Next है Trading Procedure. Trading Procedure का मतलब हो जाता है, ये हमने फंक्शन पढ़ा कि शेयर्स वगैरह में डील करने पर ये ये उसके काम हैं, काफी अच्छी मार्केट होती है, काफी बढ़िया स्कोप होता है, इकोनॉमिक बैरोमीटर शो होता है। लेकिन ये Trading Procedure होता क्या है, यानी कि किस तरीके से अगर आपकी सपोज आप एक कंपनी है और आपको शेयर बेचने हैं दूसरी पार्टी को, तो किस तरीके से स्टेप बाय स्टेप आप क्या फॉलो करेंगे कि वो शेयर्स जो हैं वो आपके हाथ से हटके स्टॉक मार्केट जाएं और स्टॉक मार्केट से इन्वेस्टर के हाथ में पहुंचे और आपके पास लौट के पैसा आ जाए। तो उसी प्रोसीजर को हम कहते हैं Trading Procedure.
यहाँ पे मैं Trading Procedure आपको शॉर्ट में बताऊंगी और अगर आपको ये Trading Procedure डिटेल में पढ़ना है तो इसका भी वीडियो मैंने बनाया है और उसका लिंक मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगी। तो अगर आप एक अच्छे इलेबोरेट मैनर में पढ़ना चाहते हो कि क्या होता है Trading Procedure step by step, तो आप उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे मैं रिवीजन करवा रही हूँ तो उतना डिटेल में नहीं बता पाऊंगी, बट वो डिटेल आपको उस वीडियो में मिल जाएगा, तो वहां से जरूर देख लीजिएगा। और ये टॉपिक भी आपका काफी इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं सजेस्ट करती हूँ कि आप वहां एक बार जरूर उस वीडियो को स्विच ओवर करिएगा। सो फिलहाल यहाँ डिस्कस करते हैं Trading Procedure क्या होता है। तो Trading Procedure में सबसे पहले आता है एग्रीमेंट विद द ब्रोकर। आप एक ब्रोकर को चूज करते हो जो लाइसेंस्ड ब्रोकर होता है, जिसके पास ब्रोकर मतलब ब्रोकर ब्रो, ब्रोकर के वर्क को डील करने का लाइसेंस होता है। लाइसेंस वो सेबी से मिलता है। तो ऐसे पर्सन को आप फाइंड आउट करते हो और वो आपका एज अ ब्रोकर वर्क करता है, जिसमें वो आपकी पर्सनल, आपकी जो बेसिक एक डिटेल्स हैं जैसे पैन नंबर, अकाउंट नंबर और आपका प्रूफ वगैरह, ये सारी डिटेल्स वो कलेक्ट करता है, ठीक। और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप वो करता है ओपन अ डीमैट अकाउंट। इसी सारी डिटेल को लेकर वो आपका एक डीमैट अकाउंट ओपन करता है। डीमैट अकाउंट का मतलब होता है, डीमैट अकाउंट वो अकाउंट होता है जिसमें आपके शेयर्स को डिपॉजिट किया जाता है, तो वो डीमैट अकाउंट होता है। एक चीज और इसमें आती है कि डीमैट अकाउंट का मतलब ये भी होता है कि इसी को थोड़ा चेंज कर दे, डीमटेरियलाइजेशन भी वर्ड होता है। तो डीमटेरियलाइजेशन का मतलब होता है आपके पास अगर शेयर्स पेपर के फॉर्म में है तो उन्हें ऑनलाइन फॉर्म में या डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट कर देना भी डीमैट अकाउंट कहलाता है। तो ब्रोकर आपसे सारी डिटेल्स लेकर डीमैट अकाउंट ओपन करता है। कहाँ पे? डिपॉजिटरी में। डिपॉजिटरी एक ऐसा इंस्टीट्यूट होता है या समझ लीजिए एक ऐसी फाइनेंशियल बॉडी होती है जिसको हम मान सकते हैं कि एक बैंक की तरह होता है। उस बैंक में जाकर वो आपका डीमैट अकाउंट ओपन करता है। बस उसका नाम बैंक नहीं, उसकी जगह क्या रखते हैं? डिपॉजिटरी। और if he doesn't have have the one, तो उस केस में डिपॉजिटरी जो आपका अकाउंट होता है वो दो, डिपॉजिटरी ऑर्गेनाइजेशन जो होती है वो दो होती हैं, सीडीएसएल और एनएसडीएल। ये दो आपके ऐसे डिपॉजिटरी हैं जहां पे जनरली डीमैट अकाउंट ओपन किया जाता है। अब इनके काम भी जरा देख लेते हैं। ये जो आपके डिपॉजिटरीज होते हैं सीडीएसएल और एनएसडीएल, इनका मेन काम होता है डीमैट अकाउंट ओपन करना, डीमटेरियलाइजेशन ऑफ सिक्योरिटी यानी जो सिक्योरिटीज फिजिकल फॉर्म में है, डॉक्यूमेंट्स के फॉर्म में है, उनको अकाउंट के फॉर्म में कन्वर्ट करना, उनको ऑनलाइन फॉर्म में कन्वर्ट करने का काम करती है। और दूसरा रीमटेरियलाइजेशन ऑफ सिक्योरिटी। रीमटेरियलाइजेशन का मतलब हो जाता है वापस फिजिकल फॉर्म में करना, ठीक। तो ये तीनों काम भी ये करती है। समझ लीजिए एक बैंक, जैसे आपका बैंक में अकाउंट खुलता है तो वैसे ही यहाँ पे भी इसको हम समझ लें कि ये बैंक है जहां आपका डीमैट अकाउंट खुलता है। फिर जब डीमैट अकाउंट ओपन हो जाता है तो उसके बाद placing an order with the broker. आप क्या करते हैं, यानी एज एन इन्वेस्टर आप ब्रोकर से बात करके एक डील, एक ऑर्डर प्लेस करते हैं कि आपको इतने इतने शेयर्स चाहिए और इतने रुपए के आपको शेयर चाहते हैं, या फिर आपको इतने इतने शेयर्स बेचने हैं और इतने रुपए के आप बेचना चाहते हो। तो ये चीजें आप एक तरीके से ऑर्डर ब्रोकर के पास प्लेस करते हो। इसके बाद ब्रोकर क्या करता है, ब्रोकर उसे स्टॉक एक्सचेंज में चेक करता है कि जैसा आपने ऑर्डर डिटेल दी है क्या वो है। अगर वो मिल जाती है तो उस केस में वो आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट कर देता है, यानी कि ऑर्डर प्लेस कर देता है स्टॉक मार्केट में। और अगर नहीं मिलती है तो वो वेट करता है, जब आ, वैसी डील आ जाती है तब वो ऑर्डर प्लेस करता है। तो ये चीज होता है एग्जीक्यूशन ऑफ ऑर्डर। एग्जीक्यूशन करने के बाद आपका आता है settlement of settlement of account, जिसमें क्या होता है कि ब्रोकर के पास जब पर्टिकुलर ऑर्डर वो प्लेस करता है तो वो आपसे शेयर लेकर, यानी कंपनी से उनके शेयर लेकर स्टॉक एक्सचेंज में जमा करता है और स्टॉक एक्सचेंज जो होता है वो दूसरी पार्टी के ब्रोकर को वो शेयर्स देता है। तो ये चीज क्या हो जाती है आपकी, इसको हम कहते हैं सेटलमेंट, कि एक तरफ से शेयर जा, शेयर गए और दूसरी तरफ से पैसे आए। और एक चीज और बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये टी प्लस टू डे में फिनिश हो जाता है। टी प्लस टू डे का मतलब होता है transaction day plus two days और, ठीक। ट्रांजैक्शन डे होता है जब ब्रोकर स्टॉक एक्सचेंज को शेयर्स देता है तो उसे हम पे इन डे कहते हैं, और जब स्टॉक एक्सचेंज दूसरी साइड के ब्रोकर को पैसा दे देता है तो उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं पे आउट डे। ये दोनों ही डिटेल आपको बहुत अच्छे से मैंने उस वीडियो में समझाई है, तो अगर आपको यहाँ समझने में दिक्कत हो रही है तो अगेन आप उसे वहां लिंक से जरूर देख लीजिएगा। सो, इस तरीके से टी प्लस टू में टू में आपका सेटलमेंट हो जाता है। तो ये पूरा आपका Trading Procedure होता है। देन आते हैं नेक्स्ट पे कि ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं। अब नेक्स्ट आते हैं सेबी। सेबी क्या है, तो SEBI security exchange board of India, full form है इसका। एक ऐसी आपकी ऑर्गेनाइजेशन या एक ऐसा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट जो कि आपके देश भर के यानी नेशन के स्टॉक एक्सचेंज को कंट्रोल और रेगुलेट करने का काम करता है, उसे हम सेबी कहते हैं। तो इनके मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, पहला आते हैं to regulate stock exchange and promote it promote its orderly function. जितने भी स्टॉक एक्सचेंज हैं उनको रेगुलेट करना, उनको उनके रूल्स रेगुलेशन एस्टैब्लिश करना और उनको सही तरीके से वर्क करें, वो ऑर्डरली चलें, सिस्टमैटिक वर्किंग हो, ये ध्यान देने का काम इनका होता है। दूसरा आते हैं to protect the right of interest of investor. Investors के साथ कोई चीटिंग ना हो तो उसके अकॉर्डिंग भी रूल्स रेगुलेशन एस्टैब्लिश करना, अधिकार वगैरह जो है एक इन्वेस्टर के उसके बारे में उसको लगातार प्रोटेक्ट करना कि कोई चीटिंग इन्वेस्टर के साथ ना हो, क्योंकि पैसा तो एक्चुअली इन्वेस्टर का ही स्टॉक एक्सचेंज में लगता है, तो उसके साथ कोई अनफेयर प्रैक्टिस ना होने पाए। देन आते हैं नेक्स्ट होता है to prevent trading malpractices and achieve a balance between self regulation and statutory regulation.
ये ध्यान देना कि किसी भी तरह की माल प्रैक्टिस, धोखाधड़ी ना हो रही हो, शेयर्स वगैरह का गबन ना हो रहा हो, शेयर्स फेक ना हो या कंपनी जो है वो प्रॉपर उस, उसकी फाइनेंशियल हालत नहीं है और तब भी वो स्टॉक एक्सचेंज में डील कर रही है, पैसा ले रही है और उसका उस वो कंपनी बिल्कुल लॉस में जा रही है, तो ये सारी चीजें देखते रहना। इसका बैलेंस बनाने का काम भी सेबी का होता है। देन आते हैं to regulate and develop a code of conduct and fair practices by intermediary. Intermediary हो गए ब्रोकर, अंडरराइटर, ये लोग जो इन्वॉल्व होते हैं इन पर भी लगातार नजर रखना कि ये लोग अपना काम फेयर प्रैक्टिसेस से करें, कोई चीटिंग ना करें। और साथ ही साथ इनके लिए कोड ऑफ कंडक्ट यानी रूल्स रेगुलेशन सेट करना कि ये जितने भी इंटरमीडियरी हैं उसी रूल्स रेगुलेशन के दायरे में रहकर अपने काम को करें। तो ये हो गए इनके मेन ऑब्जेक्टिव्स। देन आते हैं आज के वीडियो के लास्ट टॉपिक में जो कि है functions of Securities and Exchange Board of India. इनके फंक्शंस क्या होते हैं, अगेन ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपकी केस स्टडी के लिए भी और आपके थ्योरी सेक्शन के लिए भी। तो ये भी देखते हैं, तीन मेन फंक्शन होते हैं, रेगुलेटरी, डेवलपमेंट एंड प्रोटेक्टिव। तो पहला आते हैं रेगुलेटरी फंक्शन क्या है। रेगुलेटरी फंक्शन का मतलब हो जाता है रूल्स रेगुलेशन के रिगार्डिंग जो आपके वर्क हैं, सेबी के फंक्शंस हैं वो। पहला आते हैं रजिस्ट्रेशन ऑफ ब्रोकर, कि सारे ब्रोकर्स का प्रॉपर रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। बिना रजिस्ट्रेशन ब्रोकर जो है वो आ, कहीं पे भी किसी भी इन्वेस्टर से डील ना करे, वो स्टॉक एक्सचेंज में डील ही नहीं कर सकता। दूसरा आते हैं रजिस्ट्रेशन ऑफ कलेक्टिव इन्वेस्टमेंट। जितने लोग भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उनका भी रजिस्ट्रेशन प्रॉपर होना चाहिए, जो कि आपका ब्रोकर करता ही है जब वो डीमैट अकाउंट ओपन करवाता है, ठीक। देन आते हैं regulation of stock brokers and underwriters, merchants, banker. इसी तरीके से एक प्रॉपर रेगुलेशन यानी रूल्स वगैरह एस्टैब्लिश किए जाते हैं स्टॉक ब्रोकर्स के लिए, अंडरराइटर्स के लिए और मर्चेंट ब्रोकर्स के लिए, कि वो बैंकर्स के लिए कि वो एक दायरे में रहकर काम करें। Regulation of take over bids by company companies, यानी कि जितने लोग भी शेयर्स वगैरह में डील कर रहे हैं उसके रिगार्डिंग भी रूल्स होते हैं कि शेयर प्राइसेस राइज कर रहे हैं तो किस तरीके से राइज करने चाहिए और कौन से राइज राइजिंग प्राइस को वैलिड माना जाएगा। तो ये सारी चीजें भी यहाँ डील होती हैं। Calling to calling for information by undertaking inspection, conducting inquiries and audits of stock exchange. वहीं पे आपकी इंफॉर्मेशन वगैरह जो है, जितने ऑडिटिंग है, इंस्पेक्शन है, वो भी टाइम टू टाइम अलग अलग स्टॉक एक्सचेंज का वो करता रहता है कि चेकिंग वगैरह अकाउंट्स की और शेयर्स डीलिंग वगैरह, इन सब की चेकिंग ऑडिटिंग लगातार करने का अधिकार सेबी का होता है और वो ये करता भी है। Levying fees, other charges for carrying out the purpose of the act, जितनी भी फीस चार्जेस वगैरह होती हैं वो अलग अलग स्टॉक स्टॉक एक्सचेंज पर इम्प्लाई करवाना और प्रॉपर फीस वगैरह पे हो, चाहे वो शेयर्स को डील करने में हो चाहे डॉक्यूमेंटेशन पूरी करने में, तो वो सारी चीजें भी फेयर तरीके से एक्ट को फॉलो करते हुए हों, पेमेंट ऑफ फीस वगैरह, तो वो भी आपका फॉलो किया जाता है। देन आते हैं नेक्स्ट पे, performing and exercising power under Security Contract Act 1956।
परफॉर्मिंग अलग अलग आपके एक्सरसाइजिंग होते हैं, ठीक है। जो सिक्योरिटी बोर्ड ऑफ इंडिया है उसने अलग अलग रेगुलेशन से एक एक्ट बना रखा है, उसके अकॉर्डिंग ही सारे स्टॉक एक्सचेंज काम करें, तो इस पर भी सेबी जो है वो लगातार नजर रखता है स्टॉक एक्सचेंज में। देन आते हैं डेवलपमेंटल फंक्शन। डेवलपमेंट फंक्शंस होते हैं आपके कि सेबी का इनोवेटिव वर्क क्या है, यानी कि उसके डेवलपमेंट से रिगार्डिंग अलग अलग स्टॉक एक्सचेंज कैसे विकास करें उसके अकॉर्डिंग क्या इनका फंक्शन है वो। तो पहला आ जाइए सारे इंटरमीडियरीज को ट्रेनिंग देना। फिर आते हैं रिसर्च वर्क और publishing information, time to time information, notification, ये सब पब्लिश करते रहना, ताकि जो जितने भी इन्वेस्टर्स हैं या जितनी भी पार्टीज हैं जो स्टॉक एक्सचेंज से जुड़ी हैं उन्हें प्रॉपर इंफॉर्मेशन गाइडेंस मिलती रहे। Then undertaking measures to develop the capital market, जितना हो सके Capital Market को और अच्छा डेवलप किया जाए, सारे Trading Procedure जो पूरा अभी आपने देखा उसको और ज्यादा फ्लेक्सिबल बनाया जा सके, सुविधाजनक बनाया जा सके, तो ये सब काम इनका डेवलपमेंट में आता है। देन लास्ट है आपका प्रोटेक्टिव फंक्शन, यानी कि रक्षा करना। अब रक्षा करना इन द सेंस किसकी, तो इन्वेस्टर्स की, कि इन्वेस्टर्स के साथ कोई चीटिंग ना हो। तो उसमें आपका आता है prohibition of fraudulent and unfair trade practices, किसी भी तरह की अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस को रोकना कि इन्वेस्टर्स का पैसा वेस्ट ना जाए, उनके साथ कोई चीटिंग ना हो, फेक डॉक्यूमेंट्स वगैरह ना हो, फेक शेयर्स ना हो, ये सब देखना। Controlling insider trading and imposing penalty, insider trading को रोकना। इनसाइडर ट्रेडिंग का मतलब हो जाता है अंदर ही अंदर शेयर्स को बेच देना और जो आपके आउटसाइडर इन्वेस्टर्स हैं उन तक वो डील आए ना शेयर्स की, कंपनी अपने ही कुछ खास लोगों को वो शेयर बेच दे, राइस प्राइस दिखा दे, तो ये चीज इनसाइडर ट्रेडिंग हो जाती है, तो उसे रोकना। देन आते हैं trade taking step for investors protection, investors को प्रोटेक्ट किया जा सके इसके लिए जो भी स्टेप्स रिक्वायर्ड है वो ये लेती है। Then promotion of fair practices and code of conduct in security market, security market में जितना भी काम चल रहा है वो सब कोड ऑफ कंडक्ट के अकॉर्डिंग हो, यानी रूल्स रेगुलेशन के अकॉर्डिंग हो, तो ये भी इनका देखने का काम होता है। तो ये सारे फंक्शंस आपके क्या हो गए, प्रोटेक्टिव फंक्शंस। तो यहाँ पे आज हमारा ये चैप्टर खत्म हुआ, एक स्मॉल रिकैप खत्म हुआ। तो आई होप आपको यहाँ तक क्लियर हुआ हो। अगर कहीं कोई डाउट है या कोई टॉपिक आप अच्छे से देखना चाहते हैं तो बिल्कुल इस चैप्टर के मैंने वीडियोस बनाए हैं, तो आप वो जरूर देख सकते हैं। वहां मैंने एक्सप्लेनेटरी वे में सब चीजें समझाई हैं। बाकी कुछ टॉपिक के लिंक ऑलरेडी आपको इसी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप वहां स्विच ओवर करके भी देख सकते हैं। बाकी चैप्टर समझ में आया हो तो लाइक का बटन जरूर क्लिक करें, साथ ही साथ चैनल को शेयर करें अपने फ्रेंड्स में, ताकि उन्हें भी एक शॉर्ट रिवीजन जो है वो अच्छे से चैप्टर्स का हो जाए। बिकॉज अगेन आपकी CBSE एग्जाम्स की डेट आ गई है, तो अब तैयारी आपकी एक अच्छे लेवल पे स्टार्ट हो जानी चाहिए। So thank you and have a nice day.